Baheliya Aur Kabutar. किसी जंगल में एक बड़ा सा पेड़ था। उस पेड़ पर प्रतिदिन बहुत से पक्षी आकर विश्राम करते थे। एक दिन एक बहेलिए ने पक्षी पकड़ने की इच्छा से वहां चावल के दाने फैला दिए। फिर उसके ऊपर जाल बिछाकर स्वयं एक झाड़ी के पीछे छिपकर बैठ गया। कुछ समय बाद उधर कबूतरों का एक झुंड आया। तभी उनकी नजर चावलों के दानों पर पड़ी। दाने देखकर उनकी भूख जाग उठी और वे दाने चुगने के लिए जाने लगे। तब उनके मुखिया ने उन्हें समझाया कि उसे इन दोनों के पीछे कुछ गड़बड़ लग रही है, इसलिए उन्हें ये दाने नहीं चुगने चाहिए। पर कबूतरों ने अपने मुखिया की बात नहीं मानी और दाने चुगने के लिए नीचे उतर गए। सभी कबूतर जाल में फंस गए। उन्हें अपने मुखिया की बात ना मानने तथा लालच करने की सजा मिल गई। अब उनके मुखिया ने उन्हें एक दिशा में उड़ने के लिए कहा। सब कबूतर जाल के साथ एक ही दिशा में उड़े और बहेलिया देखता ही रह गया। सब कबूतर अपने मुखिया के दोस्त चूहे के घर जा पहुंचे। चूहे ने अपने पैने दांतों से जाल काटकर कबूतरों को मुक्त कर दिया। शिक्षा, एकता में ही शक्ति है।